हम लोग प्रकाश परावर्तन तथा अपवर्तन पाठ पढ़ रहे हैं, ठीक है। और इससे पिछला वीडियो में हमने lens पर प्रतिबिंब बनाने के लिए सीखा था, ठीक है। मतलब lens से कैसे प्रतिबिंब बनता है ये हमने पिछला वीडियो में सीखा था। तो अगर आप वो वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो आप उसको जाके देख लें, ठीक है। और मैं इसके इस वीडियो के लिंक में इसका सारे पार्ट्स का आपको लिंक दे दूंगा, ठीक है, उसके डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो के, आप वहां से देख लेना, ओके। तो आज के वीडियो में हम लोग क्या करेंगे, lens सूत्र और उससे रिलेटेड Numerical क्वेश्चन बनाने के लिए सीखेंगे, ठीक है। तो पहले हम लोग गोलीय लेंसों के लिए चिन्ह परिपाटी सीखते हैं। ये हम लोग को Numerical क्वेश्चन बनाने में हेल्प करेगा, ठीक है। तो चिन्ह परिपाटी करने का मतलब क्या होता है, जो हम लोग का ये आप गोलीय lens देख रहे हैं, एक उत्तल lens दूसरा अवतल lens, ठीक है। अभी इसमें क्या है, जैसे मान लेते हैं कहीं पे हम लोग वस्तु रखते हैं, ठीक है, और कहीं पे उसका प्रतिबिंब बनता है, ठीक है, कहीं पे भी बनता है, मान लेते हैं यहाँ बन गया, ठीक है। अभी ऐसा प्रतिबिंब बनता है तो जो बस ये वस्तु है, जो वस्तु की जो दूरी रहेगी उसको हम लोग यू बोलेंगे, ठीक है। और यहाँ से प्रतिबिंब की जो दूरी रहेगी उसको भी बोलेंगे, ठीक है। ये जो फोकस दूरी है, ये ये फोकस दूरी इसका जो है, ठीक है, इसको हम लोग एफ बोलेंगे, ठीक है। ये तो आपको पता ही है। लेकिन इसमें होता क्या है, जो बाएं साइड में, ठीक है, इधर बाएं साइड में जो भी दूरी रहती है उसको हम लोग नेगेटिव में लेते हैं, ठीक है। और जो दाएं साइड में जो भी दूरी रहती है उसको हम लोग पॉजिटिव में लेते हैं। वैसे ही इसमें भी बाएं साइड में जो रहेगा माइनस नेगेटिव, दाएं साइड में जो रहेगा प्लस पॉजिटिव, ठीक है। अगर जैसे ये वस्तु रखा हुआ है तो वस्तु की जो ऊंचाई है तो ये जो ऊपर रहेगा अप साइड रहेगा तो पॉजिटिव, डाउन साइड रहेगा तो नेगेटिव, ठीक है। ऐसे हम लोग इसको करते हैं, ठीक है। अभी जैसे अगर मान लेते हैं यहाँ कोई वस्तु रखा हुआ है तो वस्तु दूरी क्या होगा, वस्तु दूरी मान लेते हैं दस सेंटीमीटर में कोई वस्तु रखा हुआ है तो दस सेंटीमीटर तो लिखेंगे, लेकिन क्योंकि वो बाएं साइड में रखा रखा हुआ है तो उसको माइनस दस सेंटीमीटर लिखेंगे, यानी कि यू क्या हो जाएगा उस समय में माइनस दस सेंटीमीटर। क्यों? क्योंकि वो बाएं साइड में रखा हुआ है और बाएं साइड की दूरी को हम लोग माइनस में लेते हैं, ठीक है। अब प्रतिबिंब मान लेते हैं यहाँ से बीस सेंटीमीटर पे बना, ठीक है, तो प्रतिबिंब की दूरी को क्या क्या बोलेंगे, भी भी बराबर तो बीस आएगा, लेकिन सिर्फ बीस नहीं लिखेंगे, इसको प्लस बीस लिखेंगे, ठीक है। आया समझ में? वैसे इसमें भी करेंगे, ठीक है। तो ये था चिन्ह परिपाटी। अगर आपको प्लस माइनस में अगर आपको याद रखने में दिक्कत होगा तो आप क्या कर सकते हैं, आप ग्राफ को याद रख सकते हैं। ग्राफ में क्या होता है, इधर y आपका प्लस में रहता है, y नीचे माइनस में रहता है, x प्लस में रहता है और यहाँ पे x आपका माइनस में रहता है। तो सेम है, जैसे यहाँ पे इधर प्लस रहता है, इधर माइनस रहता है, इधर माइनस रहता है, इधर प्लस रहता है। अब यहाँ पे एक lens समझ लीजिए, ठीक है, यहाँ पे एक lens समझ लीजिए, तो ऐसे आप इसको आसानी से याद रख सकते हैं। ये तो हो गया आपका चिन्ह परिपाटी की बात, ठीक है। अब हम लोग को lens सूत्र तथा आवर्धन है अगला पॉइंट, ठीक है। अगर आपको पता होगा, मैं हर एक पॉइंट पॉइंट आपको दिखाता रहता हूँ, पढ़ाता रहता हूँ, ठीक है। अभी lens सूत्र तथा आवर्धन, तो वन बटे भी माइनस वन बटे यू बराबर वन बटे एफ, ये lens सूत्र है, ठीक है। आपको ये याद रखना है, वन बटे भी माइनस वन बटे यू बराबर वन बटे एफ। इसमें यू क्या है, बिंब यानी कि वस्तु की दूरी है, भी प्रतिबिंब दूरी और एफ फोकस दूरी, ठीक है। ये फॉर्मूला आपको याद रखना है क्योंकि इसी से रिलेटेड हम लोग आगे क्वेश्चन बनाएंगे, ठीक है। अब आती है बात आवर्धन की, तो प्रतिबिंब की ऊंचाई तथा बिंब की ऊंचाई का अनुपात आवर्धन कहलाता है, ठीक है। तो ये क्या है, इसे एम अक्षर से निरूपित करते हैं, मतलब इसको एम से दिखाते हैं। आवर्धन को हम लोग एम लिख सकते हैं, क्यों? क्योंकि इसको एम से दिखाते हैं हम लोग, ठीक है। ये बात हो गया। अभी आवर्धन एम बराबर क्या होगा, एच डैश बटा एच। एच डैश क्या है, प्रतिबिंब की ऊंचाई, और एच क्या है, बिंब यानी कि वस्तु की ऊंचाई, ठीक है। और बराबर में भी बटा यू, आवर्धन को हम लोग वस्तु दूरी और प्रतिबिंब दूरी का अनुपात से भी निकाल सकते हैं। तो ये दो फॉर्मूला हो गया एम का यानी कि आवर्धन का। अगर आपको वस्तु की ऊंचाई और प्रतिबिंब की ऊंचाई पता है तब भी आप आवर्धन निकाल सकते हैं, या फिर आपको वस्तु की दूरी और प्रतिबिंब की दूरी पता है तब भी आप आवर्धन निकाल सकते हैं। यहाँ पे याद रखने के लिए मैं आपको बता दूं कि चाहे वो ऊंचाई रहे चाहे दूरी रहे, ऊपर में वस्तु का ही लगेगा, वस्तु की ऊंचाई सॉरी सॉरी प्रतिबिंब का ही लगेगा, ठीक है। प्रतिबिंब की ऊंचाई वस्तु की ऊंचाई, प्रतिबिंब की दूरी वस्तु की दूरी, तो ऊपर में प्रतिबिंब रहेगा, ठीक है, और नीचे में वस्तु रहेगा। अगर दूरी दे रहे हैं तब भी प्रतिबिंब की दूरी वस्तु की दूरी, अगर ऊंचाई दे रहे हैं तब भी प्रतिबिंब की ऊंचाई वस्तु की ऊंचाई, ठीक है। तो ऊपर प्रतिबिंब नीचे वस्तु, आप या तो दूरी दें या तो ऊंचाई दें और उसके बाद आप आवर्धन निकाल सकते हैं। तो ये फॉर्मूला आपको याद रखने का तरीका भी मैंने बता दिया, ठीक है। अब हम लोग बनाएंगे क्वेश्चन, ठीक है। ये किसी अवतल lens की फोकस दूरी 15 सेंटीमीटर है, ठीक है। बिंब को lens से कितनी दूरी पर रखें कि इसके द्वारा बिंब का lens से 10 सेंटीमीटर दूरी पर प्रतिबिंब बने, lens द्वारा उत्पन्न आवर्धन भी ज्ञात कीजिए। तो ये अवतल lens है, तो एक हम लोग यहाँ पे रफ में, ठीक है, पहले हल करते हैं, ठीक है। मैं एक रफ में यहाँ पे एक अवतल lens बनाता हूँ, ठीक है। मान लेते हैं ऐसा हम लोग का, सॉरी ये उत्तल lens है मेरा, अभी पता नहीं है इरेजर किधर चला गया, ठीक है। तो इसको हटाओ, अभी इरेजर मिल नहीं रहा है, तो आप इसको देखिए, ठीक है। ये हम लोग का मान लेते हैं ये उत्तल सॉरी यही सही था, ठीक है, यही अवतल lens बोला है तो ये अवतल lens है, ठीक है, ये अवतल lens है, ये नहीं है, ठीक है। तो अवतल lens में हम लोग को क्या बोले, फोकस दूरी, तो ये फोकस दूरी इधर पे एफ रहेगा, फोकस दूरी कितना है, पंद्रह सेंटीमीटर, ये हम लोग का पंद्रह सेंटीमीटर है, ठीक है। तो हम लोग इसको यहाँ पे लिखते हैं, हल करेंगे। फोकस दूरी, फोकस दूरी हम लोग को दे के रखा है, फोकस दूरी जिसको हम लोग एफ बोलेंगे बराबर क्या होगा वो पंद्रह सेंटीमीटर, लेकिन क्योंकि फोकस दूरी इसका बाएं साइड में होगा तो इसको हम लोग माइनस पंद्रह सेंटीमीटर लिखेंगे, ठीक है, समझ में आया। बिंब को lens से कितनी दूरी पर रखें, बिंब यानी कि वस्तु को lens से कितनी दूरी पर रखें, तो वस्तु दूरी, ठीक है, वस्तु दूरी जिसको हम लोग वस्तु दूरी क्या बोलेंगे, यू बोलेंगे, वो हम लोग को निकालना है, कितना दूरी पर रखेंगे वो पूछ रहा है, ठीक है। उसके बाद क्या बोल रहा है, lens से दस सेंटीमीटर प्रतिबिंब प्राप्त होना चाहिए। जो प्रतिबिंब बनेगा ना, प्रतिबिंब की दूरी, प्रतिबिंब की दूरी जिसको हम लोग क्या बोलेंगे, भी बोलेंगे, वो कितना दूरी पे बनेगा, दस सेंटीमीटर पे। तो क्योंकि आपको पता है अवतल lens में वस्तु भी बाएं साइड में ही रखते हैं और उसका प्रतिबिंब भी बाएं साइड में ही बनता है, तो इसको भी हम लोग माइनस दस लिखेंगे, ठीक है। हम लोग को फोकस दूरी पता है माइनस पंद्रह सेंटीमीटर, प्रतिबिंब दूरी पता है दस सेंटीमीटर। तो इस दस सेंटीमीटर प्रतिबिंब बने उसके लिए हम लोग को वस्तु को कितना दूरी पर रखना पड़ेगा, ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो हम लोग lens सूत्र से, हम लोग को lens सूत्र पता है, अब lens सूत्र से, lens सूत्र से क्या था, एक बटे भी माइनस एक बटे यू बराबर एक बटे एफ था, ठीक है, यही था ना। अभी आप देखें यहाँ पे क्या था, एक बटे भी माइनस एक बटे यू बराबर एक बटे एफ था, ठीक है। तो एक बटे भी माइनस एक बटे यू बराबर एक बटे एफ, ठीक है। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, एक बटे यू, सॉरी आपको दिखाई नहीं दे रहा, ठीक है, एक बटे यू बराबर क्या हो जाएगा आपका, एक बटे भी माइनस एक बटे एफ। यू को उस पार कर दिया, एफ को इस पार कर दिया, तो यू उस पार जाके प्लस हो गया, एक बटे भी पहले से इस पार में था, एफ इस पार आके माइनस हो गया, ठीक है। अभी हम लोग को एक बटे यू हम लोग निकालेंगे, एक बटे भी हम लोग को पता है भी कितना है, माइनस में दस माइनस एक बटे एफ कितना है, माइनस में पंद्रह, ठीक है। तो ये माइनस ये माइनस ये प्लस हो जाएगा, तो आपका क्या हो जाएगा, ये एक बटा पंद्रह घटाओ एक बटा दस, ठीक है। अब भिन्न का हम लोग घटाव करेंगे, दस और पंद्रह का लसो तीस होगा, ठीक है। तो पंद्रह दूना तीस, तो यहाँ पे दो घटाओ दस तिया तीस, तो यहाँ पे तीन, तो ये आपका हो जाएगा माइनस एक बट्टा तीस, माइनस एक बट्टा तीस। चूँकि क्या था आपका एक बट्टा यू बराबर माइनस एक बट्टा तीस, तो यू बराबर क्या हो जाएगा माइनस तीस, क्योंकि ये भी बट्टा में ये भी बट्टा में, इसको आप उल्टा कर देंगे बट्टा आपका हट जाएगा, तो इसका भी बट्टा हट जाएगा, तो ये माइनस तीस आपका हो जाएगा, तो माइनस तीस सेंटीमीटर। हम लोग को क्या क्या पता चला, अभी हमने वस्तु दूरी नि-, निकाला, ठीक है, हम लोग को पहले से प्रतिबिंब दूरी और फोकस दूरी पता था, तो हम लोग को ये जो माइनस तीस है, ये माइनस तीस दर्शाता है कि जो हम लोग वस्तु रखेंगे वो बाएं साइड में रहेगा, ठीक है, इतना हो गया। अब हम लोग को क्या पूछा था, इसमें आवर्धन भी पूछा था, आवर्धन, ठीक है, तो अब आवर्धन निकालेंगे हम लोग। आवर्धन, आवर्धन जिसको m बोलते हैं, m बराबर क्या होगा, हम लोग यहाँ पे v बटा u करेंगे, ठीक है। V कितना था आपका, v था दस, ठीक है, माइनस में u क्यों, u कितना निकला माइनस में तीस, माइनस माइनस हटेगा, ठीक है, जीरो जीरो कटेगा, तो आपका क्या हो जाएगा ये एक बट्टा तीन, तो एक बट्टा तीन इसको आप लोग लिख सकते हैं जीरो दशमलव थ्री थ्री, ठीक है, होगा इतना, ये प्लस में होगा, ठीक है। तो ये हम लोग का आवर्धन भी निकल गया जो हम लोग को निकालने के लिए बोला था, और ये आपका वस्तु की दूरी हम लोग को निकालने के लिए बोला था, वस्तु कितना दूरी पर रखें वो भी हम लोग का निकल गया, ठीक है। तो ये आपका आंसर होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं अतः, अतः वस्तु को, अतः वस्तु को lens से तीस सेंटीमीटर की दूरी पर रखना होगा, ये आपका आंसर हो जाएगा, और एक ये भी आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको जब भी कोई क्वेश्चन मिले, ठीक है, तो ये माइनस प्लस जो हमने किया ना यहाँ पे, फोकस दूरी को माइनस में रखा और प्रतिबिंब की दूरी को माइनस में रखा, क्योंकि फोकस दूरी भी बायां साइड में था और आपका प्रतिबिंब की दूरी प्रतिबिंब भी बाएं साइड में ही बन रहा था, तो दोनों को माइनस में दिया, ठीक है। तो अभी जो मैंने आपको चिन्ह परिपाटी सिखाई थी ये आप याद रखेंगे, ठीक है। तो आपको ऐसे क्वेश्चंस बनाने में कोई दिक्कत नहीं आएगा। इसके बाद और एक क्वेश्चन है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये मैं आपको अगले वीडियो में बना के दिखाऊंगा, क्योंकि ये बारह मिनट का वीडियो ऐसे ही हो चुका है, ठीक है। तो अभी जितना सिखाया मैंने आपको उसको आप ध्यान दीजिए, ठीक है, उसको आप प्रैक्टिस कीजिए। मैं ये क्वेश्चन आपको अगले वीडियो में बताऊंगा, ठीक है। और अगर आपको ये पसंद आया, आपको वीडियो से कुछ सीखने को मिला, तो अपने दोस्तों के साथ भी इसे ज़रूर शेयर करें। Thank you.